तो जय हिंद, नमस्कार प्यारे साथियों, और उम्मीद करता हूं कि आपका बीएसटीसी का आज पेपर शानदार हुआ होगा। अब हम, अ, जो आंसर की जो लेकर आए हूं उसका आपका जो भाग है आपका अंग्रेजी, जिसमें 20 क्वेश्चन आते हैं। फटाफट अंदाज में अपने लेक्चरर साहब से हमने क्वेश्चन के उत्तर मांग लिए हैं। भाई साहब ये जो, अ, आपका दिखाई दे रहा है आपको रीड द फॉलोइंग पैसेज, यानी कि इस पैसेज को आपको पढ़ना है और इस पैसेज को पढ़कर आपको उत्तर देने हैं। आ जाओ भैया, पहला हमें इसको नहीं पढ़ना, हमें तो क्वेश्चन देखना है। 151 में आपका ये क्वेश्चन आपका आया था। इसमें यह कहा गया what fault mistake most of the people make. इसमें यह कहा गया पहला ऑप्शन मेकिंग जजमेंट्स आपका है, thinking that they know when in the fact they don't आपका लिखा गया है, डोंट है ना, मिक्स कर देते हैं उसको, अ, ठीक है। कम्युनिटिंग, अ, सीलिंग एरर लिखा गया है और observing things for the themselves. इस क्वेश्चन के बारे में अगर बात करी जाए तो प्यारे बच्चों आपको ध्यान में रखना, इसका उत्तर भाई साहब हमारे पास में पहुंचा, इसका उत्तर क्या हो जाएगा बी नंबर। आपका बी नंबर राइट हुआ है क्या भाई साहब? ध्यान से बता देना, जल्दी जल्दी कमेंट करते जाओ। लास्ट में बताना आपके 20 में से कितने क्वेश्चन है राइट हुए। एक क्वेश्चन का डब्बा गोल यहां भी है, ध्यान में रखना। अगले क्वेश्चन के ऊपर बात करें, what does the writer think of the astrologer. Astrologer वो होता है ज्योतिष आपका होता है। He was, uh, ए अपना जीनियस, और उसके बाद में ही हैड ग्रेट ऑब्जर्वेशंस, और he was the foolish, foolish मूर्ख होता है ना, ध्यान में रखना। He thought he know even the, uh, when he did not. तो इसका आंसर अगर देखा जाए प्यारे साथियों 152 का, यहां पर ये लिखा गया भाई साहब, ये आपका फुल आपका नहीं होता, ये आपका कहा गया तो बी है, ठीक है। ज्यादा आप इसको सीरियस मत लेना, जो क्वेश्चन आपने किया वो देख लेना। अगला 153 में what is the required of the avoid silly error. Silly error आपको यहाँ पे बताना है इसमें से, यानी चार ऑप्शन दिया गया, इसमें एक छोटा सा एरर आपके सामने है, इस एरर को आपको पहचानना है। आपको यहां पर लिखा गया है सुपर ह्यूमन जीनियस, ठीक है, और एस्ट्रोलॉजनरी थिंकिंग, मतलब जो आपके ज्योतिष है उनकी थिंकिंग के बारे में बताया गया, इसमें एरर है छोटा सा देखना है। Observing by the one self लिखा गया है और काउंटिंग वन टीथ आपका यहाँ पे लिखा गया है। तो इसके ऑप्शन के बारे में अगर हम यहाँ पर बात करें प्यारे साथियों तो इसका क्या हो जाता है सी नंबर। यहाँ पर जिस भी भाई ने ये किया है वो बिल्कुल आपका राइट यहाँ पे हो जाता है। अगले क्वेश्चन के बारे में हम बात करें प्यारे साथियों तो आगे बढ़ेंगे और आप सभी को यहाँ पे ध्यान में रखना एक सौ चौवन नंबर क्वेश्चन ये कह रहा है कि find out the word with the correct spelling. Spelling correct आपको यहाँ पे बतानी है और आपके सामने कॉन्फिडेंस लिखा गया है और कॉन्फिडेंस यहाँ पर कॉन्फिडेंस जो है ना अपना जो मनोबल जो होता है उसके बारे में उसकी स्पेलिंग सही पूछी गई है। तो इसमें से आपके लिए चार स्पेलिंग्स लिखी गई है। तो इसके अगर स्पेलिंग राइट की अगर बात करी जाएगी तो आप सबको यहाँ पे ध्यान में रखना कॉन्फिडेंस जो शब्द है यहां पर देखो ये आपका राइट होता है। यहां पर देखो यहां पर, यहां पर क्या आएगा भैया, ई लगाया गया है और यहां पर ए लगाया, बस इतने सा एरर आपको डाल दिया गया है। तो इसका 154 का आपका बी नंबर ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाता है। अगला क्वेश्चन आपका 155 नंबर क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर बताया गया है, आपको ध्यान में रखना। Complete the sentence with suitable the articles, यानी इसमें आर्टिकल बिठाना है, यहाँ पे, यहाँ पर आर्टिकल बिठाना है, आपको ध्यान में रखना। There is Khalistan आपका, फिश इन, फिर खालिस्तान बॉटल। यहाँ पर आपके सामने ये आर्टिकल दिए गए हैं, इसमें आर्टिकल बिठाना है, तो आपको ध्यान में रखना पहले वाले में आपका ए बैठेगा और दूसरे वाले में आपका द बोतल, बोतल से पहले दा लगाना है और फिश आपकी एक है तो आपको एक लगाना है। बहुत सिंपल क्वेश्चन था, जिनकी तैयारी नहीं थी वो भी इस क्वेश्चन को आराम से कर सकते थे। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने 156, बताते जाना आंसर, क्लास के लास्ट में कमेंट करके बताना है आपके उत्तर कितने राइट हुए हैं। Complete the sentence with the correct preposition, सर्वनाम आपको इसमें डालने हैं। ठीक है, हाँ, फिर से खाली स्थान आपके बीच में डाला गया है। Acting Aamir Khan is also interested in social works, आपके आमिर खान है वो भी सामाजिक कार्य में इंटरेस्टेड है या नहीं है, तो उसके बारे में आपके जो चार विकल्प दिए गए उनमें से आपका पहला विकल्प है विथ, दूसरा विकल्प है बिसाइड्स और उसके साथ में आपका तीसरा इन है और आपका डी नंबर ऑन आपका यहाँ पे हो जाता है। तो इसका उत्तर आपके सामने यहाँ पर बात करी जाए तो यहाँ पर फिर से आपका बी नंबर ऑप्शन आपका क्या हो जाता है प्यारे साथियों, इसका राइट आंसर यहाँ पे हो जाता है। ठीक है, ध्यान में रखना आपका राइट है या नहीं है वो जरूर बताना इसमें ना। अगला एक सौ सत्तावन नंबर क्वेश्चन ये कह रहा है कि चूज the correct sentence, यानी कि इसमें से आपको सही सेंटेंस का चुनाव आपको करना है। तो यहाँ पे लिखा है she heard the good news she was happy. ठीक है, उसके साथ में अगर बात करी जाए तो आपको ध्यान में रखना एक नंबर विकल्प कह रहा है कि she heard the good news and she was happy, यानी कि आपको इसको बदलना है। ठीक है, इसको बदलकर आपको इसका सही उत्तर आपको बताना है। बी नंबर ऑप्शन है हियरिंग the good news, सुनी आपने अच्छी न्यूज और she was happy, आप बढ़िया हो गए, आपने न्यूज सुनी होगी आज वाली बीएसटीसी का पेपर बढ़िया हुआ और आप हैप्पी हो गए। She was happy and hear the good news. ठीक है, और when the heard the, uh, good, uh, news the she happy, मतलब वाक्य शुद्धि वाला है। हिंदी की बात करें तो वाक्य शुद्धि है, तो आपके सामने अंग्रेजी में वाक्य शुद्धि आपके लिए एक सौ सत्तावन की अगर बात करी जाए सबसे बेस्ट आपका आंसर क्या होता है प्यारे साथियों, सी नंबर आंसर हो जाता है she was happy to hear the good news, हम खुश हो गए अच्छी न्यूज सुनकर। ये इसका क्या हो जाता है यहाँ पर हिंदी ट्रांसलेशन हो जाता है। 158 की बात अगर करी जाए, एक सौ अट्ठावन की बात करी जाए, which is the correct antonyms आपका विलोम शब्द होता है, ध्यान में रखना। फॉर the lazy, lazy आलसी होता है ना, आलसी आदमी है ना, कि आलसी का यहाँ पे विलोम आपका एक्टिव, यहाँ पर एक्टिव लिखा है, स्लो लिखा है और लेरिंग्स लिखा गया, लूल लिखा गया है। तो आपको ध्यान लल लल कहते हैं ना यार तुम तो बिल्कुल लल है, तो वही वाला यहाँ पे है। लेकिन यहाँ पर आपको ये कहा गया कि इसका उत्तर आपका क्या होगा, बिल्कुल लेजी आलसी, एक्टिव मतलब अब आपके जैसा और हमारे जैसा एक्टिव लोग। ठीक है, तो इसका क्या हो जाता है, ये विलोम शब्द हो जाता है, ध्यान में रखना है।
ठीक है, क्या है आपका उत्तर राइट है क्या ये? भैया ये गलत कर दिया ना आपने, ये फोकट का नंबर था बिल्कुल। ठीक है, अब गुरु जी माने एंटोनिम्स को मतलब नहीं बेरो तो फिर क्या ही करेंगे। 59 आपका ये कह रहा है फिल इन the blank, ठीक है, रिक्त स्थान की पूर्ति करो। Please give me, please give me milk, milk से पहले आपको खाली स्थान में आपको जोड़ना है, सम लगाना है, सम मिल्क। ठीक है, हिंदी में अगर बात करी जाए तो आपका कुछ दूध दे दो, ठीक है, ए लगाना है आपको, और उसके बाद में फ्यू मिल्क है या एन मिल्क, एन तो नहीं आ सकता बिल्कुल भी, आपको ध्यान में रखना, क्या नहीं आ सकता आपका एन बिल्कुल भी नहीं आ सकता, बिल्कुल मैंने सही कहा, सम कुछ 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 दूध दे दो। ठीक है, तो इसका आपका 159 में आपका क्या हो जाता है, एक नंबर आपका राइट है क्या, बिल्कुल कमेंट करके बता दो, है ना भैया। अगला सवाल आपके सामने 160 नंबर क्वेश्चन आपका ये कह रहा है प्यारे साथियों, आपको ध्यान में रखना, which of the following is a correct sentence, आपको ध्यान में रखना है। यहाँ भी करेक्ट सेंटेंस आपको फिर से बताना है। बॉयज लाइक्स स्विमिंग, ठीक है, ठीक है, नानो दोनों स्विमिंग पूल में जानो, बच्चे हैं वो पसंद करते हैं। Sita liked to swimming, Sita भी लाइक करती है, ठीक है, ध्यान में रखना। Do you, uh, like to play badminton, क्या आप बैडमिंटन खेलना पसंद करते हैं। The likes playing card, क्या आप पसंद करते हैं कार्ड खेलना। यानी कि आपका इन सभी वाक्यों की अगर बात करी जाए तो कौन सा वाक्य यहाँ पे, अ, राइट करेक्ट आपका हो जाता है, तो उत्तर नंबर आपका 3, do you like, uh, to play badminton, question mark भी लगाएगा क्योंकि यहाँ पर देखो do you आपका पहले से लगा दिया ना, इसलिए क्वेश्चन मार्क आपका वाक्य के अंत में लग जाता है, ये आपका करेक्ट सेंटेंस यहाँ पे हो जाता है। क्योंकि यहाँ पे देखो, अ, एस लगाया है लेकिन यहाँ पे I N G आता है तो यहाँ पर एस थोड़ी आएगा, I N G form के साथ में एस थोड़ी आता है, इस वजह से ये गलत हो गया। और यहाँ पर I N G form लगाई गया और यहाँ पर देखो ई डी लगा दिया, थर्ड फॉर्म में लिख दिया, क्योंकि ये चल रहे समय का बोध करवाता है आईएनजी फॉर्म जो आपकी होती है। ठीक है, सेलेक्ट वन वर्ड आपका आ गया, एकल शब्द की बात करेंगे फॉर the following phrase, आपका फ्रेजर यहाँ पे पूछा गया, वन वर्ड आपको यहाँ पे बताना है, ध्यान रखना है। ठीक है, somebody who reads all the time, कि कुछ लोग जो होते हैं सारा दिन पढ़ते रहते हैं। ठीक है, बुक वॉर्म लिखा गया यहाँ पे, ध्यान में रखना, स्टूडियोज लिखा गया आपके सामने, ध्यान में रखना, बुकीज लिखा गया, यानी जो सारा दिन पढ़ते रहते हैं उसके लिए एक शब्द के बारे में हम बात करें तो क्या होगा। और या इंटेलिजेंट, इंटेलिजेंट का मतलब तो ये होता है भाई, तीक्ष्ण बुद्धि, तीक्ष्ण बुद्धि वाला ये थोड़ी कभी सारा दिन पढ़ता ही रहेगा। ठीक है, लेकिन यहाँ पे जो सारा दिन पढ़ता रहता है इसको बुक वॉर्म के नाम से जाना जाता है, आपको ध्यान में रखना है। बहुत अच्छा क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर आया, तो आपका 161 का भी क्या हो जाता है, आपका एक नंबर आंसर यहाँ से राइट हो जाएगा। आपका गलत है राइट है कमेंट कर देना। ठीक है, अगला यहाँ पर देखो, which of the following tag question is correct for the sentence, ये टैग क्वेश्चन है। ठीक है, ये आपका क्या टैग क्वेश्चन है, इसके लिए अपने बात करें तो करेक्ट सेंटेंस के बारे में भी आपको ध्यान में रखना है। तो देखो फिर से खाली स्थान है, उस खाली स्थान में आपको टैग भरना है। ठीक है, This soap, soup है, सूप है, सूप, सोप नहीं है, ये सूप है, ठीक है। This soup is very hot, गर्म है, ठीक है, खालिस्तान। उसके बाद में आपका is not it, ये नहीं है, ठीक है, is it, यहाँ पर देखो यहाँ पे लिखा is not it, ठीक है, उसके साथ में is it, फिर उसके बाद में आपका डज it लिखा गया और फिर आपका can not it आपका यहाँ पे लिखा गया है। तो यहाँ पे आपके सामने इसका टैग क्वेश्चन आपको बताना है कि सूप जो है वेरी हॉट है, इसके बाद में ये टैग जो आपका है वो आपका कौन सा यहाँ पे आने वाला है। तो ये कहा गया कि is it, is not it, कि गर्म नहीं है आपका सूप जो होता है। तो एक नंबर ऑप्शन यहाँ पे भर देना भाई साहब आपको। अगला क्वेश्चन 163 की बात करेंगे, एड the missing link, यहाँ पर कुछ मिस कर दिया गया है, वो मिस आपको लिंक डाल देना है। कौन सा, is wonder, wonder boy, ठीक है, खालिस्तान सी मीन्स, तो है आपका what, what means क्या, वेन मतलब कब, ठीक है, विच आपका लिखा गया है और आपका how, how मतलब कैसे आपके सामने आता है। तो I wonder Khalistan से मीन्स, उसके बारे में अगर यहाँ पर बात करी जाए तो इसका आंसर आपका क्या हो जाता है। तो प्यारे साथियों यहाँ पर I wonder what, यहाँ पर आपका वट लगाना है, फिर आपका सी मीन्स आपका यहाँ पे हो जाता है, तो आपको यहाँ पे ध्यान में रखना, ठीक है। अगला क्वेश्चन यानी कि 163 का एक नंबर ऑप्शन आपको राइट करना है। अगला क्वेश्चन देखो साथियों, है ना, बहुत अच्छा पेपर था, इजी था, शानदार था, ठीक है, ज्यादा घबराने की आवश्यकता आपको नहीं थी। क्वेश्चन आपका आ गया एक सौ चौसठ number, fill in the blank, रिक्त स्थान की पूर्ति फिर से आपको करनी है। और यहाँ पे कहा गया सी, सी लड़कियों के लिए आता है, मतलब स्त्रीलिंग आपका होता है। खाली स्थान English well and can answer all my questions, ठीक है। यहाँ पर यह कहा गया भाई साहब कि अंग्रेजी अच्छी है और उसके सारे क्वेश्चन के उत्तर हम दे सकते हैं क्या, न्यू आपके सामने, ठीक है। आपका नाउ क्या ये सेकंड रूप आया आपका ना, नोइंग आपका लिखा गया, आईएनजी फॉर्म लगाया गया, नोस लिखा गया है और नाउन आपका लिखा गया, यानी इसमें आपका मूल जो एडजेक्टिव आपका होता है वो नाउ होता है, उसमें से आपका आपको यहाँ पे प्रयोग कौन सा करना है इस वाले वाक्य में, तो आपको ध्यान में रखना। यहाँ पर अगर बात करी जाए तो सी नंबर ऑप्शन आपका क्या हो जाता है, राइट आपका हो जाता है, नाउस आपका यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। हाँ, नॉलेज होता है ना मूल से आपके यहाँ पे। एक सौ पैंसठ नंबर कह रहा है select the part of the sentence that contains, आपका जो व्याकरण है ना, ग्रामेटिकल एरर जो आपका व्याकरणिक अशुद्धि जो है वो कौन से वाले पार्ट में है, उस वाले पार्ट को आपको क्या करना है, छांटना है। तो new furniture were ordered for the primary classes, कि भैया प्राइमरी क्लास के लिए नया जो फर्नीचर है उसका ऑर्डर कर दिया गया है, लेकिन यहाँ पर क्या वर ऑर्डर्ड जो है वो आपका राइट है या गलत है, या फर्नीचर या आपका न्यू फर्नीचर राइट है या आपका रॉन्ग है, ध्यान में रखना। और the फॉर the primary school, ये राइट है या रॉन्ग है, आपको इन पार्ट में से आपको छांट के बताना है। तो देखो यहाँ पे फॉर the लिखा गया है, ठीक है, फिर आपका प्राइमरी क्लासेस लिखा गया है, उसके बाद में अगर बात करी जाए तो न्यू फर्नीचर लिखा गया है, फिर आपके लिखा गया वर आपका ऑर्डर आपके साथ में यहाँ पे लिखा गया है। तो कौन सा जो है एरर आपका यहाँ पे आया है, तो आपके सामने ध्यान में रखना वर ऑर्डर जो आपका है इसमें आपका एरर है। तो भैया आपने अगर डी किया है तो भैया देके जाएगा आपको कितने नंबर, तीन नंबर देके जाएगा। अगर आपने 165 में तीन नंबर किया है तो आपका क्या देके जाएगा, तीन नंबर देके जाएगा, ठीक है। आ जाओ भाई साहब आपके लिए 166, अभी चार साल आपके लिए और है। और अंत में आप बताओगे कमेंट करके कि आपके 20 में से कितने क्वेश्चन राइट हुए हैं। आपके सामने क्वेश्चन है फिल इन the blank, रिक्त स्थान की पूर्ति करवाता है ज्यादातर। अब राइट जो लिखा गया इससे पहले आपका क्या आएगा, आई खाली स्थान राइट, राइट की फॉर्म आपको लिखनी है टेन पेजेस सिंस ब्रेकफास्ट, नाश्ता नुश्ता करके दस पेज लिखने का काम है भाई। लेकिन यहाँ पर आपके सामने कौन सा राइट हो जाता है, have written, ठीक है, हैव लगेगा या वाज राइटिंग लगेगा, ठीक है, आपको ध्यान में रखना, या रोट, रोट लगेगा, रोट, और या फिर राइट ही रहेगा। तो ये राइट की फॉर्म आपके सामने यहाँ पर है, तो आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है, आपका ध्यान में रखना कि वाज के साथ में तो राइटिंग आता है, ध्यान में रखना, लेकिन यहाँ पर ये जो वाक्य है कौन से काल में है, उस काल की अगर बात करी जाए तो आपका एक नंबर ऑप्शन हो जाएगा कि I have written, I have written, उसके बारे में अगर हम बात करें तो आपको ध्यान में रखना टेन पेजेस सिंस ब्रेकफास्ट आपका यहाँ पर क्या हो जाता है, आंसर आपका एक नंबर राइट है, तो आपको ध्यान में रखना, ठीक है। देखो 167 की बात करें, change into the indirect speech है, इनडायरेक्ट स्पीच आपके लिए यहाँ पर चेंज करना है, ठीक है। सी शेड, ठीक है, आई सो द फिल्म, ठीक है, लापता लेडीज, ये फिल्म का नाम है भैया लापता लेडीज, ठीक है। और यस्टरडेज आपके सामने यार फिल्म गजब है, ये देखनी पड़ेगी, ठीक ठीक है। लापता लेडीज की बात, हाँ लापता ले, लापता लेडीज, लापता अंग्रेजी में ऐसे चलता है, लापता लापता, ठीक है। यहाँ पर अगर बात करी जाए तो 167 की अगर बात करी जाए तो यहाँ पर आपके लिए जो आपका डी आंसर यहाँ पर आपका आया, लेकिन इस क्वेश्चन में भी थोड़ा सा, ठीक है, एक्सपर्ट्स का मानना है कि ये डाउट भरा क्वेश्चन है, लेकिन अनुमानित उत्तर मैं आपको बता देता हूं, इसमें आपको कंफर्म नहीं कर रहा हूं, अनुमानित उत्तर है भैया, ठीक है। डी हो सकता है लेकिन अनुमानित है, बाद में आप ये कह दो जी आपने ये करवा दिया वो करवा दिया, ये संशय भरा क्वेश्चन है। She said saw the film Laapataa Ladies yesterday, आपको ध्यान में रखना है। चलिएगा अगला question, identify the tense of the following tense, ठीक है, आइडेंटिफाई करना है, ठीक है, वेरीफाई करना है, ठीक है। She has been teaching for ten years in the school, कि दस साल से स्कूल में पढ़ा रहे हैं, तो प्रेजेंट कंटिन्यू टेंस है, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस है और पास्ट कंटिन्यूस टेंस है या प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस। ये तो भाई साहब अगर आपने टेंस वगैरह ढंग से पढ़े हैं ना तो ये क्वेश्चन तो आपका क्या हो सकता है, बहुत इजी तरीके से आपका हो सकता है। केवल फॉर्म्स आपको याद करनी है, वाज वर में याद करना है, इज आरम में याद करना है, I N G लगी है, कौन सा आपका काल है वो आपको याद रखना है। यहाँ पर अगर बात करी जाए तो आपको ध्यान में देखो यहाँ पे लिखा है हैज बीन टीचिंग, बीन के साथ में जब आईएनजी की फॉर्म लगती है और यहाँ पर आपका हैज लगता है, आपका पास्ट वाला देखो प्रेजेंट के साथ में परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस का ये जो रूप है वो आपका यहाँ पे हो जाता है। अगर यहाँ पे हेड आ जाता है ना तो फिर कौन सा हो जाता है, आपको ध्यान में रखना, हेड आपका पास्ट में लगता है, हेड आपका पास्ट में लगता है और हेज आपका प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में आपका लगता है, ये आपको ध्यान में रख लेना। उत्तर बिल्कुल ओके है, नो डाउट वाला है ये, कोई डाउट नहीं है। आगे चलो 169 की अगर बात करूंगा, which the correct synonyms, synonyms के ना क्या गुरुजी, पर्यायवाची, हिंदी वाले, हिंदी वाले पर्यायवाची आपके यहाँ पे आ गए, ठीक है। जेंटल, जेंटल भद्र पुरुष जो आपका होता है ना उसके बारे में बात करें, रफ, सॉफ्ट, टच और इजी, इसमें आपको ये बताना है कि आपका इसका आंसर जो है वो आपका क्या हो जाता है। तो जेंटल का जो आपका है प्राय आपका कौन सा होता है, सॉफ्ट आपका यहाँ पे हो जाता है, ध्यान में रख लेना, ठीक है। और ये आपका अंतिम क्वेश्चन आपके बीच में यहां पर आ जाता है। लास्ट क्वेश्चन आपका ये है कि, आ, आपका, आ, फिल इन the blanks, खाली स्थान रिक्त स्थान की पूर्ति आपको यहाँ पे करनी है। The, uh, students, uh, आपका डिजर्व्ड, ठीक है, the teacher, ठीक है, आ, ये क्या लिखा गया, डिसएग्रीड है, ठीक है, डिसएग्रीड the teacher, तो अगेंस्ट हो गए, फोर आपके लिखा गया है और आपका वाई लिखा गया है और आपका विथ लिखा गया है। तो आपके लिए यहां पर अगर बात करी जाए तो इस क्वेश्चन की अगर बात करी जाए तो यहां पर आपका विथ आएगा और विथ आपका डी नंबर आपका ऑप्शन हो जाता है। तो प्यारे साथियों हमने 20 क्वेश्चन जो है वो बहुत ही उम्मीद और इसके साथ में कि आपके जो है, ठीक है, बहुत कम तैयारी में आपके लगभग मैं ये उम्मीद करता हूं कि आपके 14 क्वेश्चन टेन प्लस या तेरह चौदह क्वेश्चन अगर राइट होते हैं तो बहुत आप आगे निकल जाओगे। क्या निकल जाओगे प्यारे साथियों, बहुत आगे। कमेंट करके जरूर बताना आप कि आपके कितने क्वेश्चन राइट हुए हैं। तो इस क्लास में इतना ही और उम्मीद के साथ में आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।